देखिए फ्रेंड्स, आज का हमारा क्वेश्चन है फिजिक्स का, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Two stones are thrown up simultaneously, दो स्टोन, दो पत्थर ऊपर को फेंके जाते हैं साइमल्टेनियसली, मतलब एक एक करके, एक के बाद एक। From the edge of a cliff of 200 metre high, 200 metre ऊंची चट्टान से फेंके जाते हैं। चट्टान हो या कोई जो है स्तंभ हो, खंबा हो, उसके ऊपर से जो है दो पत्थर एक एक करके फेंके जाते हैं। With the initial speeds of 15 metre per second, पहले की स्पीड कितनी है 15 मीटर पर सेकेंड और दूसरे वाले पत्थर की स्पीड कितनी है 30 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। Verify the graph shown in the figure 3.27। अब इसी क्वेश्चन में ग्राफ बना के दे रखा है, ये हमें वेरीफाई करना है। क्या वेरीफाई करना है? Correctly represents the time variation of the relative position of the second stone with respect to the first. दूसरे वाले पत्थर की पहले वाले पत्थर के रेस्पेक्ट में जो पोजीशन है उसका और टाइम का, दूसरे वाले पत्थर की पहले के रेस्पेक्ट में जो पोजीशन का ग्राफ बना के दे रखा है और टाइम का ग्राफ बना के इन्होंने दे रखा है, हमें वेरीफाई करना है कि ये ग्राफ सही बना हुआ है या गलत बना हुआ है, ठीक है। आगे क्या कह रहा है, नेग्लेक्ट एयर रेजिस्टेंस। ये मान लो कि एयर रेजिस्टेंस वहाँ पे है नहीं। Do not rebound after hitting the ground, ये मान के चलो कि स्टोन जब ग्राउंड पे आ जाते हैं तो फिर ऊपर नहीं उठते, ग्राउंड पे रह जाते हैं वो, ठीक है। Take G equal to ten metre per second square, G की वैल्यू हमें 10 यूज करनी है। Give, give the equation for linear and curved parts of the plot. अब ये वाली लीनियर वाले पार्ट की इक्वेशन देनी है, इसकी इक्वेशन क्या होगी, और हमारे कर्व्ड पार्ट की इक्वेशन देनी है, इसकी इक्वेशन क्या होगी। इन दोनों पाथ की हमसे इक्वेशन भी पूछ रहा है, इस वाली लाइन की और इस वाली लाइन की इक्वेशन क्या होगी। अब क्वेश्चन हम शुरू करते हैं। हमारे पास दो पत्थर हैं, दो पत्थर किसी ने जो है 200 मीटर की ऊंचाई से आइए हम मान लेते हैं कि ये जो है 200 मीटर ऊंचा एक खंबा है, ये हमने मान लिया ये 200 मीटर ऊंचा, ये मान लिया हमने 200 मीटर ऊंचा एक खंबा है, इसके ऊपर से किसी ने जो है दो पत्थर फेंके हैं। अब आइए हम मान लेते हैं ये 200 मीटर ऊंचा एक खंबा है, इसके ऊपर कोई जो है आदमी खड़ा है, ये खड़ा हुआ है, इसने दो पत्थर फेंके, ठीक है। पहले पत्थर को जो इसने स्पीड से फेंका 15 मीटर पर सेकंड, 15 मीटर पर सेकंड की स्पीड से इसने ये पत्थर फेंका, ये मान लिया ये पत्थर है, और इसकी स्पीड क्या थी 15 मीटर पर सेकंड की स्पीड से इसने ऊपर को फेंका, ठीक है। फिर इसके बाद इसने दूसरा पत्थर फेंका, उसकी स्पीड कितनी थी 30 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। फिर इसने दूसरा पत्थर फेंका, इसकी स्पीड कितनी थी 30 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। पहले इसने ये फेंका है, बाद में इसने फेंका, स्पीड ज़्यादा है तो ये ऊपर चला गया, ठीक है। अब हम मान लेते हैं कि ये जो है ये वाला पत्थर जो आया, ये घूम के ये आ गया, लीनियर मोशन करता हुआ ये, ये आके यहाँ पे गिर गया, ठीक है। दूसरा वाला पत्थर जो आया, क्योंकि इसकी स्पीड, इस, दूसरा वाला पत्थर जो है इसकी स्पीड ज़्यादा थी तो ये बाद में ये आके गिरा, ठीक है, हमने क्या किया, पहला वाला पत्थर तो ये आके गिरा, इसकी फाइनल पोजीशन ये हो गई। दूसरा पत्थर ये आके गिरा, इसकी फाइनल पोजीशन ये हो गई। इसकी फाइनल पोजीशन हमने एक्स वन मान ली और इसकी फाइनल पोजीशन हमने मान ली एक्स टू, दूसरे वाले पत्थर की। और इनकी दोनों की जो इनिशियल पोजीशन थी वो कितनी थी, 200 मीटर ऊंचाई से गए थे ये, ठीक है। तो ये हो गई इनकी इनिशियल पोजीशन एक्स जीरो, यहाँ से हमने फेंका था, ठीक है। अब क्वेश्चन फोर फर्स्ट स्टोन, पहले वाले स्टोन के लिए इसका डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे। डिस्प्लेसमेंट कितना हो गया, देखिए फाइनल पोजीशन कितनी है इसकी X one minus initial position कितनी है एक्स जीरो। डिस्प्लेसमेंट कैसे निकालते हैं, final position minus initial position, ठीक है। दोनों के बीच की जो डिस्टेंस होती है वो डिस्प्लेसमेंट होती है। एक्स वन फाइनल पोजीशन तो हमें पता नहीं है एक्स वन कितना चल के ये आया है, मगर एक्स जीरो का हमें पता है कितनी डिस्टेंस है, two hundred, two hundred metre, ठीक है। एस निकाल लिया, इसकी स्पीड कितनी दे रखी है इसने, मतलब वेलोसिटी 15 मीटर पर सेकेंड, तो ये हो गई हमारी initial velocity u equal to fifteen metre per second, ठीक है। अब हम क्या है, हमने ग्रेविटी के अगेंस्ट इसको ऊपर फेंका था, तो जी की वैल्यू जो लेंगे वो हम माइनस में लेंगे, माइनस का ten metre per second square. Ten इसलिए ले रहे हैं क्योंकि क्वेश्चन में उसने क्या रखा है, ठीक है। अब यहाँ पे इक्वेशन ऑफ मोशन लगा देते हैं, एस इक्वल टू क्या होती है, U T plus half G T square. अब एस की जगह एस की वैल्यू रख लेंगे डिस्प्लेसमेंट की, X one minus two hundred equal to U T मतलब fifteen T plus half into G की value minus ten into T square, ठीक है, टू फाइव जा टेन। ये हो गया हमारा X one minus two hundred equal to fifteen T, fifteen T plus minus minus five T square, ठीक है। टू हंड्रेड को इधर ले जाते हैं, एक्स वन की वैल्यू हमारी निकल जाएगी, एक्स वन इक्वल टू हो जाएगा two hundred plus fifteen T minus five T square, equation number one मान लो, ठीक है। ये आ गई हमारे पहले वाले पत्थर की इक्वेशन, पहले वाले पत्थर की पोजीशन की इक्वेशन आ गई, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जब ये ग्राउंड पे आ गया तो एक्स वन डिस्टेंस क्या हो गई, जीरो, बिल्कुल ये ग्राउंड पे आ गया तो एक्स वन डिस्टेंस कितनी हो गई, जीरो। इसे जीरो लेके हम टाइम निकालेंगे, टाइम कितने टाइम इसको लगा। हेडिंग डालते हैं एट ग्राउंड। अब ग्राउंड पे जैसे ही आएगा तो एक्स वन कितना हो जाएगा, X one equal to zero. अब इक्वेशन वन में रख लेंगे X one equal to zero, तो यहाँ पे जीरो इक्वल टू ये हो जाएगा two hundred plus fifteen T square ओ sorry fifteen t minus five t square. सबको एसाइड कर लेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का टू हंड्रेड माइनस का फिफ्टीन टी और प्लस का five t square equal to zero. अब इसे सीरियल से लगाते हैं क्योंकि क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रही है। फाइव टी स्क्वायर पहले नंबर पे माइनस फिफ्टीन टी और minus two hundred equal to zero. ठीक है, फाइव से डिवाइड कर लेते हैं या फाइव कॉमन लेके जीरो में पहुँचा देते हैं तो ये हो जाएगा t square minus three t minus five four जा twenty four t equal to zero. Five zero में जाके जीरो हो गया तो ये हो गया t square minus three t minus four t equal to zero. ठीक है, अब क्या करेंगे, फोर्टी के ऐसे फैक्टर करेंगे जिन्हें माइनस करके थ्री आए, वो क्या है, एट फाइव जा forty, eight minus five three, तो इसे लिख लेंगे हम एट माइनस फाइव बाहर t minus four t equal to zero. मतलब स्प्लिटिंग मेथड से इसके फैक्टर कर लिए, t square minus eight t और minus minus plus five t minus four t equal to zero. एक पेयर ये, एक पेयर ये, दो पेयर बना लिए। अब यहाँ से क्या करेंगे, टी कॉमन ले लिया तो ये आ गया टी माइनस एट और यहाँ से फाइव कॉमन लिया तो ये आ गया t minus eight equal to zero. T minus eight दोनों जगह से कॉमन तो ये बचेगा t plus five equal to zero. If पहले वाले को जीरो के बराबर करेंगे t minus eight equal to zero तो टी इक्वल टू कितना, एट सेकेंड। टी की वैल्यू कितनी आ गई, एट सेकेंड आ गई। और इस वाले को जीरो के बराबर करेंगे, if t plus five equal to zero तो टी की वैल्यू आ गई माइनस फाइव सेकेंड, जो कि नॉट पॉसिबल है क्योंकि टाइम माइनस में आता नहीं है, इसको छोड़ देंगे। तो ये हमें पता लग गया कि आठ सेकेंड में पहला वाला जो आएगा वो ग्राउंड पे आ जाएगा, आठ सेकेंड में ग्राउंड पे आ जाएगा, मतलब जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो आठ सेकेंड के बाद दूसरा वाला पत्थर चलता रहेगा क्योंकि आठ सेकेंड ये है तो यहाँ पे जो है ये लीनियर ग्राफ आ रहा है तो यहाँ से आगे होगा जो भी होगा। ठीक है, यहाँ तक जो है लीनियर चलेगा, यहाँ पे पहला वाला पत्थर ग्राउंड पे आ गया। तो इससे हमें यह पता चलता है कि आठ सेकेंड में ये ग्राउंड पे आ जाएगा। ठीक है, जीरो हो जाएगा, मतलब ग्राउंड पे आके जो गिर जाएगा। तो इससे हमारा ये क्लियर हुआ कि आठ सेकंड में जो पहला वाला पत्थर है वो ग्राउंड पे आ जाएगा। ठीक है, अब दूसरे वाले पत्थर का हिसाब लगाते हैं कि दूसरे वाला पत्थर कितनी देर में ज़मीन पे आएगा। तो हेडिंग डाल देते हैं फोर सेकेंड स्टोन, यहाँ पर फोर सेकेंड स्टोन। दूसरे वाले स्टोन के लिए आ गए। दूसरे वाले स्टोन का क्या करेंगे, डिस्प्लेसमेंट निकालेंगे, final position minus initial position. Final position इसकी एक्स टू है तो डिस्प्लेसमेंट हमारा हो जाएगा x two minus x zero, मतलब x two minus x zero की वैल्यू कितनी है, टू हंड्रेड।
मीटर हो गया। इसकी वेलोसिटी क्या है, किस वेलोसिटी से फेंका है, थर्टी मीटर पर सेकेंड की स्पीड से हमने फेंका है, तो थर्टी मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अब ग्रेविटी क्या है, क्योंकि ग्रेविटी के अगेंस्ट फेंका तो जी की वैल्यू माइनस का टेन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। यहाँ पे इक्वेशन ऑफ मोशन लगा लेंगे, S equal to U T plus half G T square, ठीक है। एस, एस की वैल्यू कितनी है, X two minus X zero, मतलब X two minus two hundred equal to U T, U कितना है यहाँ पे thirty into T plus half G T square, G की value minus ten into T square, two से ये कैंसिल हो गया, टू फाइव जा टेन, ठीक है। अब ये हमारा हो गया X two minus two hundred equal to thirty T, thirty T minus plus minus minus five T square, ठीक है। टू हंड्रेड को इधर ले जाएंगे, टू हंड्रेड को इधर ले जाएंगे तो ये हो जाएगा X two equal to two hundred plus thirty T minus five T square. ये आ गई हमारी एक्स टू। एक्स टू का मतलब दूसरे वाले पत्थर की इक्वेशन आ गई, जो दूसरा वाला स्टोन हमने फेंका था इसकी इक्वेशन आ गई है, ठीक है। अब इक्वेशन नंबर टू, अब हम क्या करेंगे, वो कह रहे हैं दूसरे वाले की पहले वाले के रेस्पेक्ट में पोजीशन का ग्राफ है ये, ठीक है। तो मतलब X two minus X one की वैल्यू निकालेंगे हम, ठीक है। और X two minus X one निकालने से पहले भी ये पता लगा लेते हैं कितने टाइम में जीरो हुआ, ठीक है। तो अब ग्राउंड पे लेके जाते हैं, जब ग्राउंड पे आ गया तो एक्स टू कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। एट ग्राउंड, ग्राउंड पे क्या हुआ, X two equal to zero. जब एक्स टू जीरो हो गया तो ये हो गया zero equal to two hundred plus thirty T minus five T square. सबको एक तरफ ले आओ, सबको एक तरफ ले आएंगे तो ये हो जाएगा माइनस का टू हंड्रेड माइनस का thirty T plus five T square equal to zero, ठीक है। अब सीरियल से लगा लेते हैं, five T square minus thirty T minus two hundred equal to zero, ठीक है। फाइव से कॉमन ले लेते हैं, फाइव कॉमन ले लिया तो ये हो गया T square minus six T minus two hundred equal to zero. Five zero में जाके जीरो हो गया, T square minus six T minus sorry अब फाइव यहाँ से कॉमन ले लिया, फाइव यहाँ से कॉमन लिया तो ये हो गया T square minus five six ज़ा थर्टी, सिक्सटी माइनस फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फोर्टी इक्वल टू जीरो, मतलब T square minus six T minus forty equal to zero. ये हमारी इक्वेशन आ गई, इसे सॉल्व करते हैं, फैक्टर करके हम टी की वैल्यू निकालेंगे, ठीक है। अब क्या करेंगे, फोर्टी के ऐसे फैक्टर जिन्हें माइनस करके सिक्स आना चाहिए, टेन फोर जो फोर्टी, टेन माइनस फोर, तो इसे ब्रेक कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे करे दे रहा हूँ, तो ये हो गया हमारा टी स्क्वायर माइनस सिक्स को हमने लिख लिया टेन माइनस फोर, ठीक है, ten minus four into T minus forty equal to zero. ये हो गया हमारा टी स्क्वायर माइनस का टेन टी और माइनस माइनस प्लस का forty minus forty equal to zero, ठीक है। अब यहाँ से दो फैक्टर कर लिए हमने, एक ये एक ये। यहाँ से टी कॉमन लिया तो कितना टी माइनस टेन, और यहाँ से फोर कॉमन लिया तो T minus ten equal to zero. अब टी माइनस टेन दोनों जगह से कॉमन, तो बचा हमारा T plus four equal to zero. तो यहाँ से दो वैल्यू निकलेंगी टी की, if T minus ten equal to zero तो टी इक्वल टू कितना आ गया हमारा टेन सेकेंड, ठीक है। दूसरा if T plus four equal to zero तो टी इक्वल टू माइनस का फोर सेकेंड, टाइम माइनस में आगा नहीं तो इसको छोड़ देंगे, तो इसका मतलब टेन सेकेंड में जो है दूसरा वाला जीरो हो। देखिए ग्राफ साफ साफ बता रही है कि आठ सेकेंड में तो पहला वाला जो है जीरो हो गया और दस सेकेंड में दूसरा वाला जीरो हुआ, तो इसका मतलब पहले के बाद में तो जो है दूसरा गिरा है, पहले के बाद में दूसरा गिरा क्योंकि इसकी वेलोसिटी ज़्यादा थी, बहुत घूम के आया है, तो पहले के बाद में, बाद का मतलब दो सेकेंड बाद जाके गिरा है ज़मीन पे, ठीक है। अब इतना तो हमें पता लग गया कि दस सेकेंड बाद जो है ये ज़मीन पर आया है और आठ सेकंड में ये आ गया, तो आठ सेकंड तक तो दोनों ही चले हैं, तो इसका मतलब दोनों की जो मोशन है वो ये है, दोनों साथ साथ चले हैं आठ सेकंड तक, दोनों की जो पोजीशन निकालेंगे और उसमें दो सेकंड में जो है पहला वाला जीरो हो गया, पहला ख़त्म हो गया, केवल एक्स टू चला है, ठीक है। पहले आप इतना नोट कर लो, फिर थोड़ा सा मैं मिटाता हूँ, फिर आगे बढ़ते हैं।
वो थोड़ा सा क्या, थोड़ी सी साइड दब गई थी तो आप एक बार समझ लीजिए। ये हमारी इक्वेशन I T square minus sixty minus forty equal to zero. ये यहाँ पे टी स्क्वायर इसके हमने फैक्टर कर लिया, सिक्स को लिख लिया, टेन माइनस फोर बाहर T minus forty equal to zero. ये हो गया माइनस का ten T minus minus plus का forty minus forty equal to zero. T यहाँ से कॉमन लिया, टी माइनस टेन, फोर यहाँ से कॉमन लिया, T minus ten, T minus ten दोनों जगह से common, T plus four equal to zero, T minus ten equal to zero है तो T equal to ten second और फोर आ गया माइनस का, इसे छोड़ देंगे, ठीक है। फिर मैं आगे करता हूँ। देखिए इतना करने के बाद, इतना नोट कर लिया हो तो मैं ये मिटा देता हूँ। देखिए इतना करने के बाद, इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, पोजीशन निकालेंगे दूसरे की पहले के रेस्पेक्ट में, मतलब X two minus X one की वैल्यू निकालेंगे तो इक्वेशन टू में से वन माइनस कर लेंगे, ठीक है। Equation two minus equation one, equation two में से वन माइनस कर लेंगे। टू क्या है हमारी, X two equal to, X two equal to है two hundred plus thirty T minus five T square. इसके नीचे एक्स वन रख लेंगे। एक्स वन कितना है हमारा, एक्स वन इक्वल टू है two hundred plus fifteen T minus five T square. अब दोनों को माइनस कर लेते हैं। माइनस करना तो आपसे आता ही है, minus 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 plus minus तो sorry plus plus minus cancel, plus minus cancel, ये हो गया हमारा X two minus X one equal to thirty T में से फिफ्टीन टी माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, फिफ्टीन टी। इसका मतलब क्या है, X two minus X one बराबर फिफ्टीन टी, ये लीनियर है, लीनियर इक्वेशन ऑफ मोशन है, मतलब ये जो हमारी इक्वेशन आ गई वो इस वाली की आ गई, ठीक है। इसकी इक्वेशन क्या है हमारी, फिफ्टीन टी है। इस वाली लाइन की इक्वेशन क्या है, फिफ्टीन टी। इसका मतलब यह है कि दोनों जो है लीनियर उस पर चले हैं, ठीक है, लीनियर मोशन में चले हैं दोनों, और इनका ग्राफ जो है यहाँ से यहाँ तक है। अब क्या हुआ है, आठ सेकंड में, आठ सेकंड में से वेरीफाई कर लेते हैं, और एट T equal to eight. अब देखना यह है कि हमारा पहला वाला जीरो जो हुआ था आठ सेकंड में जीरो हुआ था, आठ सेकंड इसे वेरीफाई करके वन ट्वेंटी आ रहा है या नहीं आ रहा है, वेरीफाई करता है या नहीं करता है इसको। इक्वेशन वन में आठ रख के देख लेंगे, X two minus X one equal to fifteen into eight, क्योंकि वो कह रहा है कि ग्राफ भी चेंज चेक करना है कि सही है या गलत है। वन ट्वेंटी मीटर तो मतलब आठ सेकंड पे वन ट्वेंटी मीटर, आठ सेकंड पे, तो इसका मतलब हमारा वेरीफाई है। दोनों पत्थरों की पोजीशन का जो ग्राफ है आठ सेकंड तक वो ये है, ठीक है। अब आठ सेकंड में पहला वाला तो जीरो हो गया, दो सेकंड खाली दूसरा चला है। अब दूसरा चला है तो केवल जो है दूसरे की इक्वेशन लेंगे, ठीक है, दूसरे की पोजीशन लेंगे एक्स टू, क्योंकि एक्स वन तो जीरो हो गया, तो दूसरे की इक्वेशन ले लेंगे खाली, ये क्योंकि यहाँ से यहाँ तक पहले वाले का तो कोई रोल है ही नहीं, X one equal to zero है, तो एक्स टू इक्वल टू कितना हो गया two hundred plus thirty T minus five T square. ये आ गई हमारी, क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ है, ये आ गई कर्व्ड की इक्वेशन, कर्व लाइन की, कर्व की इक्वेशन है, ठीक है, इक्वेशन नंबर टू। तो ये वाली इक्वेशन जो आ गई यहाँ से यहाँ तक की आ गई, और ये कितनी है हमारी two hundred plus thirty T minus five T square. क्यों आ गई, क्योंकि यहाँ पे तो दूसरा ही पत्थर चला है खाली दो सेकंड तक, पहला वाला तो पहले ही गिर गया वो आठ सेकंड पे, तो खाली दूसरे की इक्वेशन जो होगी वही यहाँ से यहाँ तक की इस कर्व लाइन की इक्वेशन होगी, ठीक है। अब इसे वेरीफाई कर लेते हैं कितने सेकंड पे, टेन सेकंड पे, टी इक्वल टू टेन पे चेक कर लेते हैं, टेन सेकंड पे, क्योंकि वो कह रहा है कि चेक भी कर रहा हूँ इसको, ग्राफ सही बनाया है या नहीं बनाया। तो एक्स टू हमारा हो जाएगा टेन सेकंड पे two hundred plus thirty into ten minus five into ten का square, X two equal to two hundred plus three hundred minus ten, ten hundred five जा फाइव हंड्रेड, ठीक है, five hundred minus five hundred equal to कितना आ गया जीरो। तो इसका मतलब जो है ये जीरो पे आ गया दस सेकेंड में, तो इसका मतलब हमारा बिल्कुल वेरीफाई जो है ग्राफ बना हुआ है, दोनों की इक्वेशन एक की ये आ गई, एक की ये आ गई, ग्राफ वेरीफाई हो गया हमारा। यहाँ तक हमको जो है ये क्वेश्चन करना है, ठीक है, समझ में आ गया, नोट कर लीजिए।